बिजली गुल मीटर चालू की तर्ज पर जिले में बिजली की आंख मिचौली से सभी परेशान हैं। शाम के बाद जरा सी हवा चलते ही पावर कट हो जाता है और फिर लॉकडाउन में घर के भीतर लोग घंटों अंधेरे में बैठने मजबूर होते हैं। रोज की हो चली इस समस्या से हर कोई तंग है। इस ओर ध्यान आकर्षित कराते हुए युवा कांग्रेसियों ने गुरुवार को अनोखा विरोध प्रदर्शन किया। लाल कपड़े में नारियल लेकर के वे बिजली विभाग के दफ्तर पहुंच गए और अफसर को भेंट कर व्यवस्था दुरुस्त करने की मन्नत मांगी। जिला युवा कांग्रेस के महासचिव आशीष गुप्ता व उमा मानिकपुरी के नेतृत्व में बिजली विभाग की व्यवस्थाओं के संबंध में विरोध स्वरूप नारियल भेंट कर मांग पत्र सौंपा गया। जिले में लगातार बाधित हो रही बिजली व्यवस्था के विरोध में युवा प्रतिनिधि मंडल ने जिस प्रकार मन्नत पूरी करने मंदिरों में लाल कपड़े में बांधकर श्रीफल भेंट किया जाता है, उसी प्रकार यह सामग्री बिजली विभाग के अधिकारी के चैम्बर में बांधा। बिजली विभाग के अफसरों को श्रीफल भेंट कर बिजली विभाग में फैली अव्यवस्थाओं को ठीक करने मन्नत मांगी गई। युवा कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल ने जिम्मेदार अधिकारियों को यह चेतावनी भी दी है कि यदि शीघ्र ही इन सभी समस्याओं का निराकरण नहीं किया जाता है तो युवा कांग्रेस उग्र आंदोलन को बाध्य होगा। जिले के अधिकांश इलाकों में बार बार बिजली बंद होने की शिकायत आम हो चली है। थोड़े से ओवरलोड व हवा चलने पर घंटों लाइन बंद हो जाती है। इसका एक सबसे बड़ा कारण गुणवत्ता विहीन सामग्रियों का उपयोग भी है। जब इसकी शिकायत करने फ्यूज कॉल सेंटर में फोन किया जाता है तो अधिकांश समय फोन नहीं लगता या रिसीव ही नहीं किया जाता है।
आज KORBA YOUTH CONGRESS के द्वारा तुलसी नगर जोन का माननीय डी साहब को ज्ञापन दिया गया है कि जो भी समस्याएं हैं, चाहे गर्मी से हो चाहे बारिश से हो, एक चरितार्थ एक कविता भी बहुत अच्छी है कि बारिश हुई छटाक भर और लाइट गोल रात भर। तो ये सब असुविधाओं को लेके और पब्लिक की मांग को देखते हुए आज YOUTH CONGRESS द्वारा ज्ञापन दिया गया। अगर एक हफ्ते के अंदर इस समस्या का समाधान नहीं होता है तो YOUTH CONGRESS आज नारियल बांधी है, अगले हफ्ते इसी दिन इसी जगह पर सीधा कर नापते हुए अधिकारी के दरबार तक जाएगी और अपनी मांग को पूरा करवाएगी।
ऊर्जा नगरी से कोरबा जिले को जाना जाता है, लेकिन एक यहाँ कविता चरितार्थ होता है, दिया तले अंधेला वाली कहावत है। यहाँ राज्य सरकार से लाखों रुपए के लिए मेंटेनेंस के नाम से यहाँ लोग पैसा लेते हैं। गर्मी से पहले और बरसात के लिए मेंटेनेंस के लिए लोग पैसा राज्य सरकार से लेते हैं, लेकिन अधिकारी और ठेकेदार के बीच में ये लोग मेंटेनेंस करते हैं। ये लोग कहीं ना कहीं लोग अपना गोलमाल करते हैं, जिसके लिए हम लोग कोरबा शहरवासी जो ये थोड़ी सी भी हवा चलती है जिसके कारण लाइट गोल हो जाता है, उसकी समस्या को लेकर आज हम लोग युवा कांग्रेस लोग एक फल लेकर आए थे। जिस प्रकार हिंदू धर्म में मान्यता प्राप्त है कि हम मंदिर में कोई मान्यता मांगते हैं तो फल बांध, श्रीफल बांधते हैं, उसी प्रकार आज यहाँ अधिकारियों के पास आए हैं, उनके चैम्बर में हम लोग श्रीफल बांधे हैं कि सर हम आपसे मन्नत मानते हैं कि ये जो समस्या है इसको जल्द से जल्द दूर की जाए। अगर ये समस्या दूर नहीं होगी तो युवा कांग्रेस उग्र आंदोलन करेगा।
MEDIA4SUPPORT के लिए रामकुमार यादव की रिपोर्ट।